जय हिंद साथियों, मैं Anand Chauhan एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Teaching with Anand Chauhan में। आई होप कि आप सभी लोग स्वस्थ, बेहतर, ज़बरदस्त और अपनी पढ़ाई को दोस्तों बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। तो चलिएगा दोस्तों, एक बार सभी बच्चे क्लास में जुड़ जाएंगे और क्लास को शेयर कर देंगे। आज हमारा दोस्तों RWA Uttar Pradesh police constable सामान्य अध्ययन की बुक का आज एक नया चैप्टर दोस्तों स्टार्ट होने जा रहा है, जिसका नाम है भारत और उसके पड़ोसी देशों के बीच संबंध। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यहाँ से दोस्तों स्पेशल आपके UP Police constable के एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं और आपका री एग्ज़ाम की जो दोस्तों खबरें हैं वो लगातार दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि आपका एग्ज़ाम जून जुलाई के लगभग दोस्तों आपके महीने में बताया जा रहा है। अब देखिएगा, अभी कोई क्लियर पॉइंट नहीं है इस पर, जो भी दोस्तों क्लियर पॉइंट होगा वो आपको बता दिया जाएगा। लेकिन अभी क्या हमको करना है, हमें दोस्तों अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करते रहना है। तो चलिएगा दोस्तों, एक बार सभी बच्चे क्लास में जल्दी से जुड़ जाएं और क्लास को जल्दी से शेयर कर देंगे। आज हमारी दोस्तों इस क्लास में जो चैप्टर रहने वाला है वो है भारत और उसके पड़ोसी देशों के बीच संबंध। यह चैप्टर इस बुक का सातवां चैप्टर है। अभी तक हमारी जितनी भी क्लासेस हो चुकी हैं, यदि आप उन क्लासेस से अपरिचित हैं या उन क्लासों को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन क्लासों को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। पिछली क्लास में आप सभी जानते हैं कि हमने अभी दोस्तों हाल ही में पिछली क्लास में भारतीय कृषि चैप्टर को दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से दो वीडियो में पूरा का पूरा चैप्टर हमने बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया है, विद थ्योरी क्लासेस के साथ साथ प्रीवियस ईयर ऑब्जेक्टिव टाइप्स के क्वेश्चंस के साथ में, क्योंकि हम दोस्तों आपको complete book page by page complete solution करवा रहे हैं, तो इस बुक का भी हम दोस्तों आपको पूरा का पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन बहुत ही जल्द करवाएंगे। यह चैप्टर हम दोस्तों आज यह इस चैप्टर का हमारा पार्ट वन चैप्टर है। पार्ट वन में दोस्तों आज हम पढ़ेंगे भारत और पड़ोसी देशों के बीच संबंध, और पार्ट टू में इस चैप्टर को दोस्तों हम with objective questions previous year exam में आए हुए वो सारे क्वेश्चंस हम आपसे पार्ट टू में डिस्कस कर रहे होंगे, और पार्ट टू में इस चैप्टर को दोस्तों हम कंप्लीट भी कर देंगे। और नेक्स्ट चैप्टर आप लोगों का क्या रहेगा वो आपको नेक्स्ट डे बता दिया जाएगा, क्योंकि इस बुक में दोस्तों लगभग आपके दस चैप्टर हैं और वो दसों चैप्टर हम दोस्तों आपके बहुत ही जल्दी दोस्तों कंप्लीट करवाएंगे। सातवां चैप्टर ये आपका कंप्लीट कल हो जाएगा, बाकी के जो तीन चैप्टर बचे हैं वो भी आपके जल्द से जल्द कंप्लीट करवा दिए जाएंगे। तो चलिएगा दोस्तों, बिना समय कमाए बिना देरी किए हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो पहला पॉइंट आप लोगों के सामने आता होगा। तो चलिएगा दोस्तों, और जो बच्चे अभी तक क्लास में नहीं आ पाए तो एक बार शेयर जरूर कर देना आप लोग क्लास को, ताकि सभी बच्चे दोस्तों क्लास में जुड़ सकें।
चलिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम जो पढ़ने वाले हैं, पहला पॉइंट आप लोगों के सामने बुक में दिया गया है, भारत और चीन के बीच संबंध। सबसे पहले दोस्तों हम भारत और चीन के बीच के संबंध को जानेंगे। इसमें दोस्तों आपके जितने भी देशों के बीच संबंध हैं वो दोस्तों सारे आपके विस्तार से और बहुत ही दोस्तों डीपली पॉइंट इसमें दिए गए हैं। तो हमें दोस्तों बहुत ही इस इन पॉइंटों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ के चलना है। क्लास को कोई भी बच्चा बीच में इसके बिल्कुल भी ना करे, कंटिन्यू क्लास को देखते रहें, बाद में बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में आएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे भारत चीन के बीच राजनीतिक संबंध के बारे में। पहला पॉइंट आप लोगों के सामने दिया गया है कि वर्ष उन्नीस सौ उनचास में एक क्रांति के माध्यम से चीन जनवादी गणराज्य, जिसको बोलते हैं दोस्तों people and republic of China, people's republic of China जिसको बोलते हैं दोस्तों पीआरसी की दोस्तों स्थापना की गई थी। तो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना कब की गई थी? तो आपका आंसर होगा उन्नीस सौ उनचास में, जो कि एक चीनी जनवादी गणराज्य है। एक अप्रैल 1950 को भारत और चाइना जनवादी गणराज्य के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने वाला पहला गैर समाजवादी देश बना। शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के लिए दोनों देशों ने उन्नीस सौ चौवन में पंचशील समझौते पर हस्ताक्षर किए और प्रधानमंत्री, उस समय जो प्रधानमंत्री थे भारत के वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन में चीन का दौरा किया और वर्ष उन्नीस सौ चौवन में ही चीन के प्रधानमंत्री चाऊ एन लाई भारत के दौरे पर आए। तो ये चीन के पहले प्रधानमंत्री जो थे चाऊ एन लाई, ये भारत के दौरे पर आए। और वर्ष उन्नीस सौ बासठ के सीमा संघर्ष ने दोनों देशों के संबंधों को गंभीर आघात पहुंचाया, परंतु प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी की 1988 में महत्वपूर्ण यात्रा में दोनों देशों के संबंधों में सुधार की चरण की शुरुआत हुई। और वर्ष उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रपति आर वेंकटरमण चीन के राजकीय दौरे पर गए और यह भारत एवं चीन के बीच राष्ट्रीय अध्यक्ष स्तर पर पहली यात्रा थी। परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ छियानवे में चीनी राष्ट्रपति, उस समय उन्नीस सौ छियानवे में चीनी जो राष्ट्रपति था वो था जियांग जेमिन, जो कि भारत के दौरे पर आया। और वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में प्रधानमंत्री श्री नरसिम्हा राव ने चीन की यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच सीमा क्षेत्र के वास्तविक नियंत्रण रेखा, जिसको बोलते हैं एल ए सी, पर शांति और अमन चैन बनाए रखने के लिए हस्ताक्षर किए। उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत द्वारा किसी किए गए परमाणु परीक्षण के दौरान चीन ने विरोध किया और भारत की एन पी टी पर हस्ताक्षर करने की प्रतिक्रिया दी और चीन के इस प्रतिक्रिया से पुनः दोनों देशों के संबंध में खटास उत्पन्न हो गया। और वर्ष 2003 में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी चीन की यात्रा पर गए और उनके यात्रा के दौरान दोनों पक्षों ने संबंध और उनके व्यापक सहयोग के लिए सिद्धांत की एक घोषणा पर उन्होंने हस्ताक्षर किया।
दोनों देशों के राजनीतिक परिप्रेक्ष्य से सीमा प्रश्न के समाधान के लिए रूपरेखा तैयार करने हेतु विशेष प्रतिनिधि एसआर नियुक्त करने का परस्पर निर्णय लिया गया। अगला पॉइंट है, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने जनवरी 2008 में चीन की यात्रा की और 21वीं शताब्दी के लिए एक साझा विजन शीर्षक में एक संयुक्त दस्तावेज जारी किया। पुनः अक्टूबर 2013 में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के चीन दौरे के दौरान दिल्ली, बीजिंग, कोलकाता से कुनमिंग और बंगलौर से चेंगडू के बीच सिस्टर सिटी साझेदारी स्थापना करने के लिए तीन तीन करारों पर हस्ताक्षर इन्होंने किए थे। कौन कौन से? दिल्ली बीजिंग, कोलकाता कुनमिंग और बेंगलोर चेंगडू। और सितंबर 2014 में चीन के राष्ट्रपति जो शी जिनपिंग की भारत यात्रा के दौरान पक्षों ने विभिन्न क्षेत्रों में कुल 16 समझौतों पर हस्ताक्षर किए थे और दोनों पक्षों ने कैलाश से मानसरोवर यात्रा के लिए नाथुला मार्ग खोलने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। उसके बाद जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मई 2015 में चीन का दौरा किया और 24 समझौते सरकार से सरकार की ओर से हस्ताक्षर किए और राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने मई 2016 में चीन की यात्रा की और अप्रैल 2018 में प्रधानमंत्री मोदी और राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने द्विपक्षीय और वैश्विक महत्व के व्यापक मुद्दों पर विचार का आदान प्रदान करने के लिए वुहान में पहला अनौपचारिक शिखर सम्मेलन आयोजित किया। अगला पॉइंट आता है दोस्तों, व्यापार और आर्थिक संबंध। ये जो व्यापार और आर्थिक संबंध है ये भारत और चीन के बीच का रहेगा, क्योंकि हमारा जो पॉइंट अभी चल रहा है वो भारत और चीन के बीच का संबंध है। चीन भारत के सबसे बड़े व्यापारिक भागीदारों में से एक है और वर्तमान दशक में शुरुआत से दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार में घाती वृद्धि दर्ज की गई है। वर्ष 2019 में भारत चीन का बारहवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार था और कोविड नाइन्टीन के प्रभाव के कारण कुल द्विपक्षीय व्यापार पाँच दशमलव छः चार परसेंट की कमी के साथ सत्तासी दशमलव छः पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर पर पहुंच गया है। 2021 में पहली छमाही के दौरान चीन के साथ समग्र व्यापार में सुधार हुआ और 2020 में इस अवधि की तुलना में बासठ दशमलव पाँच पाँच परसेंट या लगभग हम कह सकते हैं सत्तावन दशमलव पाँच जीरो बिलियन अमेरिकी डॉलर की वृद्धि इसमें देखी गई। क्लियर? चलिए आइए अगला पॉइंट है दोस्तों, भारत और चाइना के बीच का सांस्कृतिक संबंध। 1955 में तत्कालीन विदेश उप मंत्री ए के चांडा की अध्यक्षता में पहले भारतीय सांस्कृतिक शिष्टमंडल के चीन शिष्टमंडल ने चाइना का दौरा किया। नेक्स्ट अगला पॉइंट है, वर्ष 1988 में दोनों देश सांस्कृतिक विनिमय कार्यक्रम के माध्यम से अपने लोगों को साथ ला रहे हैं और 2003 में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने चीन के लुयांग में भारतीय शैली का एक बौद्ध मंदिर निर्मित कराने की प्रतिबद्धता दी थी और राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने मई 2010 में चीन की अपनी यात्रा के दौरान इस मंदिर का दोस्तों इन्होंने उद्घाटन किया। दोस्तों जो चाइना में एक मंदिर है, बौद्ध मंदिर, जिसका निर्माण श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल ने इसका उद्घाटन किया और निर्माण अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा करवाया गया। और यह जो मंदिर है ये लुआंग में भारतीय शैली में निर्मित बौद्ध मंदिर है जो कि चाइना में स्थित है। इसके बाद अगला पॉइंट आता है कि फरवरी 2007 में नालंदा से जुआन यंग स्मारक का उद्घाटन किया गया। मार्च दो हज़ार मार्च 2012 में जब ब्रिक्स सम्मेलन हुआ, ब्रिक्स शिखर सम्मेठक शिखर की बैठक के लिए राष्ट्रपति जो समय थे 2012 में वो थे हू जिंताओ। हू जिंताओ की भारत यात्रा के दौरान दोनों पक्षों के नेताओं ने वर्ष 2012 को मैत्री एवं सहयोग वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया, वो है आपका मैत्री एवं सहयोग वर्ष किन दो देशों के बीच का संबंध दर्शाता है, तो आपका होगा इंडिया वर्सेस चाइना। अगला पॉइंट, 2003 में पेकिंग विश्वविद्यालय में भारतीय अध्ययन केंद्र की स्थापना की गई थी। अप्रैल 2018 में विदेश मंत्री श्रीमती सुषमा स्वराज की चीन यात्रा के दौरान बीजिंग में एक प्रमुख हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया। अब हम जानते हैं दोस्तों भारत और चाइना के बीच जो विवाद चल रहे हैं वो विवाद कौन-कौन से बिंदुओं पर हैं, उन पर हम दोस्तों चर्चा करते हैं, जिसमें दोस्तों भारत और चाइना के बीच हमेशा दोस्तों विवाद बना रहता है। पहला पॉइंट तो आता है तिब्बत एवं दलाई लामा। इस पर दोस्तों भारत और चीन के बीच बहुत बड़ा विवाद है। डोकलाम विवाद, चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा, स्टेपल वीजा की नीति, द्विपक्षीय व्यापार में भारत का व्यापार का घाटा और दक्षिण चीन सागर विवाद। ये तो आप लोगों ने टीवी न्यूज़ खबरों में, न्यूज़पेपरों वगैरह में बहुत बार आपने दक्षिणी चीन सागर विवाद तो आपने भारत और चाइना के विरुद्ध तो आपने पढ़ा ही होगा, कई बार आप लोगों ने सुना भी होगा। नेक्स्ट आता है अप्रैल मई 2020 में पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास भारत चीन सीमा क्षेत्र में तनाव की स्थिति। यह भी दोस्तों आप लोगों ने कई बार आपने न्यूज़ और न्यूज़पेपर वगैरह में पढ़ा होगा। इस पर भी दोस्तों भारत और चाइना के बीच का द्विपक्षीय संबंध प्रभावित और उस पर विवाद बना रहता है। तो ये थे दोस्तों आपके भारत और चाइना के बीच पारस्परिक संबंध, सांस्कृतिक संबंध और उनके विवादों से जुड़े महत्वपूर्ण बिंदु। अगला पॉइंट आता है दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच क्या-क्या संबंध हैं, क्या-क्या स्थिति है और क्या-क्या कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इस पर दोस्तों हम चर्चा करने वाले हैं। भारत पाकिस्तान के बीच संबंध का सबसे पहला पॉइंट आप लोगों को समझना है कि भारत पाकिस्तान के साथ एक शांतिपूर्ण, मैत्रीपूर्ण और सहयोगात्मक संबंध चाहता है, क्योंकि दोस्तों कोई देश ये नहीं चाहता है कि हम आपस में लड़ाई लड़ें, जैसे कि आप सभी जानते हैं जैसे रूस और यूक्रेन, कोई भी ऐसा देश नहीं चाहता है। लेकिन जब कुछ बातें होती हैं, कुछ महत्वपूर्ण दोस्तों जो बातें होती हैं वो दोस्तों नियंत्रण ना कर पाने के कारण उनमें दोस्तों विवाद उत्पन्न हो ही जाता है। लेकिन जब भारत और पाकिस्तान की जब बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों सभी लोग चाहते हैं कि एक मैत्रीपूर्ण और सहयोगात्मक संबंध बना रहे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है क्योंकि ये हिंसा और आतंक का मुक्त माहौल की ज़रूरत पाकिस्तान में हमेशा दोस्तों हिंसा से काम होता है और आतंक का माहौल तो वहाँ पर बना ही रहता है। तो इस कारण दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच जो शांतिपूर्ण मैत्रीपूर्ण व्यवहार है वो दोस्तों प्रदर्शित नहीं हो पाता है। और भारत ने पड़ोसी पहले नीति को ध्यान में रखते हुए पाकिस्तान के प्रति एक सुसंगत और सैद्धांतिक नीति का भी पालन किया है भारत ने पाकिस्तान के प्रति। और भारत पाकिस्तान के बीच तनाव के मूल कारण विभाजन की जड़ों में खोजे जा सकते हैं, जैसे कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान के अस्तित्व में आने के साथ ही दोनों देशों के मध्य कश्मीर आतंकवाद, सिंधु नदी जल बंटवारा जैसे मुद्दे तनाव का विषय बने हुए हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं जो सिंधु नदी है, जो सिंधु नदी का जो जल है वो आपका पाकिस्तान में ही जाता, पाकिस्तान में अपने भारत से वहाँ वहाँ तक जल जाता है। यदि मान लो वहाँ से यदि सिंधु जल का जो पानी का आवागमन है यदि उसको रोक दिया जाए तो दोस्तों पाकिस्तान तो प्यासा मर जाएगा, ठीक है। तो दोनों देशों के जो मध्य कश्मीर आतंक विवाद है वो सिंधु नदी जल का बंटवारा है और दोस्तों कश्मीर का बंटवारा, इसको लेकर दोस्तों आतंकी विवाद बना रहता है। आज़ादी के दोस्तों कुछ ही महीनों बाद कश्मीर को लेकर दोनों देशों के बीच फिर युद्ध शुरू हो गया। लेकिन भारत क्या चाहता है, एक मैत्रीपूर्ण मैत्रीपूर्ण दोस्तों संघ बना रहे, लेकिन दोस्तों ऐसा हो ही नहीं पाता है। लेकिन इस विवाद का अब तक दोस्तों कोई हल नहीं निकल पाया है। अभी भी दोस्तों पाकिस्तान चाहता है कि हम कश्मीर पर हमला करें और कश्मीर दोस्तों हमारा हो, यह भी पाकिस्तान अभी भी चाहता है, लेकिन इस विवाद का दोस्तों अभी तक कोई भी हल नहीं निकल पाया है। अगला पॉइंट है 19 सितंबर 1960 को जब भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के जब राष्ट्रपति थे अयूब खान, जिस समय भारत के राष्ट्रपति भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे तो उस समय दोस्तों पाकिस्तान का जो राष्ट्रपति था वो था अयूब खान। इसने दोस्तों कराची में सिंधु जल समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। इस संधि में विश्व बैंक द्वारा मध्यस्थता की गई थी और समझौते के अनुसार भारत की तीन पूर्वी नदियां, जैसे कौन कौन सी भारत की तीन पूर्वी नदी, रावी, ब्यास और सतलज। रावी नदी, ब्यास नदी, सतलज नदी, ये दोस्तों भारत की तीन पूर्वी नदियां हैं, जो पाकिस्तान के तीन पश्चिमी नदियां सिंधु, चिनाब और झेलम को नियंत्रण दिया गया। नेक्स्ट अगला पॉइंट है कि भारत पाकिस्तान के बीच जारी तनाव ने 1965 में युद्ध का रूप लिया और तीन हफ्तों तक दोस्तों भीषण लड़ाई के बाद दोनों देश 20 सितंबर 1965 को एक संयुक्त राष्ट्र प्रायोजित युद्ध विराम पर सहमत हो गए।
इस युद्ध के दौरान पाकिस्तान द्वारा ऑपरेशन जिब्राल्टर लॉन्च किया गया था और युद्ध के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच 10 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को तत्कालीन सोवियत संघ के ताशकंद, वर्तमान जो ताशकंद है वो आपका उज्बेकिस्तान में पड़ता है, वहाँ पर शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इसमें से भारतीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री तथा पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान ने दोस्तों इसमें हिस्सा लिया था। वर्ष 1971 का भारत पाकिस्तान युद्ध तत्कालीन पूर्वी पाकिस्तान के स्वतंत्रता संग्राम के कारण 3 से 16 दिसंबर 1971 तक हुआ और इसके परिणामस्वरूप बांग्लादेश का जन्म हुआ। अब देखिए क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए बांग्लादेश अस्तित्व में कब आया। तो अब ये ऑप्शंस पर आपसे डिपेंड करता है कि एग्जामिनर ने आपको किस टाइप का ऑप्शन दिया है। ऑप्शन आपको देखो यह भी मिल सकता है कि 1971 का भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान बांग्लादेश का जन्म जन्म हुआ, ऐसा भी ऑप्शन मिल सकता है। तो याद रखेंगे। इस युद्ध के बाद 2 जुलाई 1972 को भारत और पाकिस्तान के मध्य शिमला में एक शांति समझौता हुआ, जिसमें शिमला समझौता कहते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है बच्चों, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है शिमला समझौता, कि शिमला समझौता किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ, तो वो भारत और पाकिस्तान के बीच। किसके लिए? शांति समझौते के लिए। इस समझौते पर भारत की ओर से प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी और पाकिस्तान की ओर से राष्ट्रपति जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हस्ताक्षर किए थे। और 22 जुलाई 1976 को अटारी बॉर्डर भारत और लाहौर पाकिस्तान के बीच समझौता एक्सप्रेस ट्रेन सेवा की शुरुआत की गई। क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाता है कि बताइए समझौता एक्सप्रेस किन दो देशों के बीच चलाई चलती है, तो भारत और पाकिस्तान के बीच। वर्ष 1987 में पाकिस्तान ने पुनः कश्मीर क्षेत्र पर घुसपैठियों को प्रोत्साहित किया। देखिए बात वही आ गई, घुसपैठी कौन है? वही आतंकवादी हैं। उन्हें हर प्रकार की सहायता प्रदान करने लगा और आतंकी गतिविधियों का समर्थन कर भारत के विरुद्ध छद्म युद्ध का आरंभ कर दिया गया। पड़ोसी देशों में सौहार्दपूर्ण संबंध स्थापित करने के लिए अपने विचार से उन्नीस सौ छियानवे में तत्कालीन विदेश मंत्री इंद्र कुमार गुजराल ने पुनः एक नवीन प्रयास किया। गुजराल सिद्धांत भारतीय विदेश नीति में मील का पत्थर माना जाता है और एक बार पुनः दोनों देशों के बीच शांति और स्थिरता स्थापित के प्रयास के स्वरूप वर्ष 1999 में लाहौर घोषणा पत्र पर भारत के प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री उस समय थे नवाज शरीफ ने हस्ताक्षर किए थे। इसी वर्ष दोनों देशों के बीच नागरिकों के संपर्कों को मजबूत बनाने के लिए 16 मार्च 1999 को नई दिल्ली एवं लाहौर के बीच एक बस सेवा का संचालन शुरू किया गया, किंतु 2001 में भारतीय संसद पर हुए आतंकवादी हमले के बाद इसे दोस्तों निलंबित कर दिया गया और 2003 में इस सेवा को पुनः बहाल किया गया।
अगला पॉइंट आता है कि 1999 में ही पाकिस्तानी सेना और कश्मीरी उग्रवादियों ने भारत पाकिस्तान के मध्य नियंत्रण रेखा को पार करके भारतीय भूभाग पर कब्जा करने की कोशिश की। और 26 जुलाई 1999 को जब कारगिल युद्ध हुआ, इसी कारण दोस्तों जो कारगिल युद्ध हुआ था, आपसे पूछा जाता है कि कारगिल युद्ध कब हुआ, तो 26 जुलाई 1999 को जब विजय प्राप्त करनी हुई तो भारत ने अपने पाकिस्तानी कब्जे वाली ज़मीन वापस ले ली। और भारत पाकिस्तान को वर्ष 1996 में जो सबसे पसंदीदा राष्ट्र है, जिसको बोलते हैं most favourite nation F F N का दर्जा प्रदान किया गया था, किंतु पुलवामा हमले के बाद भारत ने पाकिस्तान से दिया दर्जा वह दोस्तों वापस ले लिया। दोस्तों 1996 में एक सबसे पसंदीदा राष्ट्र जो था पाकिस्तान को दोस्तों वो भारत ने 1996 में दिया था, लेकिन पुलवामा हमले के बाद भारत ने यह दोस्तों पसंदीदा राष्ट्र पाकिस्तान से वह वापस ले लिया। अगला पॉइंट है 2 जनवरी 2016 को पठानकोट एयरबेस पर हमला हुआ और अगस्त 2016 में उरी में सेना के कैंप पर हमला हुआ। और 14 फरवरी 2019 में सभी लोग जानते हैं ब्लैक डे के रूप में मनाते हैं पुलवामा डे। भारतीय सुरक्षा बलों के काफिले पर जैश ए मोहम्मद के आतंकियों द्वारा किए गए हमलों ने दोनों देशों के संबंधों को प्रभावित किया है। अप्रैल 2017 में पाकिस्तानी सैन्य न्यायालय के भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव को जासूसी और आतंकवाद के आरोप में मौत की सज़ा सुनाई थी। इसमें दोनों देशों के बीच संबंध में तनाव बढ़ता गया और पुलवामा हमले के बाद 16 फरवरी 2019 को भारतीय सरकार ने आर्थिक स्तर पर कड़ी कार्रवाई हुए पाकिस्तान से इंपोर्ट होने वाले सभी सामानों पर सीमा शुल्क तत्काल प्रभाव से बढ़ाकर 200 फीसदी कर दिया। इसके बाद जब अगस्त 2019 में जम्मू कश्मीर में धारा 370 हटाई गई तो उस समय 7 अगस्त 2019 को पाकिस्तान ने भारत पर आयात का प्रतिबंध लगा दिया था। तो ये थे दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच जुड़े हुए जो भी संबंध और उनसे होने वाले विवाद। अगला पॉइंट आता है भारत और नेपाल के बीच संबंध। भारत और नेपाल के संबंधों की जो पहचान है वो उनकी मुक्त सीमाएँ और गहन व्यक्तिगत संपर्क और भाईचारा और सांस्कृतिक है। आपने कभी सुना कि भारत और नेपाल के बीच ये विवाद हुआ, ये लड़ाई हुई, वो लड़ाई हुई? कभी नहीं सुनी होगी। लेकिन भारत और चाइना और भारत और पाकिस्तान वाले ये लोग दोस्तों बीच में कूदते ही रहते हैं। लेकिन भारत और नेपाल का जो संबंध है एक बहुत ही दोस्तों मैत्रीपूर्ण संबंध रहा है। नेपाल दोस्तों भारत के पाँच प्रांत हैं, जैसे कि आपका सिक्किम, पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड के साथ दोस्तों 1850 किलोमीटर के साथ सीमा साझा करता है। तो यहाँ से आप लोग को याद रखना है कि नेपाल भारत के किन कितने प्रांतों से सीमा साझा करता है। तो आपका आंसर होना चाहिए दोस्तों पाँच प्रांतों के साथ सीमा साझा करता है।
नेक्स्ट है दोस्तों 1950 भारत नेपाल शांति एवं मैत्री संधि वर्तमान भारत और नेपाल मैत्री संबंधों का आधार है। संधि के प्रावधानों के अनुसार नेपाली नागरिक भारत में भारतीय नागरिकों के बराबर ही यहाँ की सुविधाओं पर अवसरों का लाभ उठा रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि भारत में कोई भी दोस्तों जब वैकेंसी आती है, चाहे आपकी, जैसे आपको एग्जाम्पल के लिए मैं एक बात समझाना चाहता हूँ, आप लोग समझ जाएंगे। जैसे आपके दोस्तों पहले रैली भर्ती हुआ करती थी इंडियन आर्मी की, तो उसमें लिखा रहता था कि हाँ यहाँ से यदि आप नेपाल से, लेह से, लद्दाख से या आप नक्सलवादी एरिया जो भी आपके होते हैं इससे हो तो इनको दोस्तों स्पेशल छूट दी जाती है, यानी कि दोस्तों वो उनका लाभ उठा सकते हैं। नेपाल वाले लोग भी आते हैं, नेपाली जो लोग होते हैं वो भी दोस्तों अपने भारत में आकर आर्मी की भर्ती देखते हैं, उन्हें एक अलग से दोस्तों एक आरक्षण टाइप से दिया जाता है कि उन्हें दोस्तों इसका लाभ मिल सके। तो वही बात इसमें लिखी है कि भारतीय नागरिकों के बराबर जो यहाँ पर हम लोग दोस्तों गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं किसी भी क्षेत्र में जाने के लिए, तो वो यहाँ पर दोस्तों नेपाली जो लोग हैं, जितने भी आपके दोस्तों फोर्स की जॉब्स हैं, उनमें दोस्तों वो लाभ उठा रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एक कि इस संधि ने एक भू आबद्ध, जिसको बोलते हैं लैंडलॉक देश होने के कारण नेपाल को हो रही हानि में विशेषाधिकारों को प्राप्त करने में सक्षम बनाया। भारत और नेपाल के बीच नियमित रूप से उच्च स्तरीय वार्ता का दौर तथा राजनयिक यात्राएं चलती रहती हैं और नेपाल नेपाली प्रधानमंत्री श्री सुशील कोइराला 26 मई 2014 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने भारत आए थे। भारत सरकार द्वारा नेपाल सरकार के विकास प्रयासों में मौलिक ढांचा, स्वास्थ्य, ग्रामीण एवं समुदाय विकास, शिक्षा इत्यादि क्षेत्रों में विभिन्न परियोजनाओं के वचनबद्धता के माध्यम से योगदान दिया जाता है। भारत लगातार नेपाल का विशालतम व्यापार भागीदारी, विदेश विनिमय का विशालतम स्रोत और पर्यटकों के अध्ययन का विशालतम स्रोत बना हुआ है। भारत और नेपाल के बीच जो लगभग आठ दशमलव सत्ताईस बिलियन डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार है और भारत करीब 80 लाख नेपाली लोगों को रोजगार प्रदान करता है। ये बात बिल्कुल सत्य है। आप लोग देखना अपने भारत में इंडियन आर्मी में बहुत ही दोस्तों मात्रा में बहुत ही दोस्तों आपको नेपाली लोग भी दोस्तों आपको हर दोस्तों गवर्नमेंट जॉब में देखने को मिलेंगे, चाहे आपकी वो अर्धसैनिक बल हो, चाहे आपकी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स किसी भी लाइन में हो, उसमें दोस्तों आपको नेपाली लोगों के लगभग दोस्तों कह सकते हैं 60 से 70% आपको दोस्तों देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत ने नेपाली सेना को प्रशिक्षण और उपकरणों के प्रावधानों के माध्यम से आधुनिक बनाने के लिए सहायता प्रदान करने में अग्रणी भूमिका निभाई है। भारत के सेना प्रमुख को नेपाल में मानद जनरल का रैंक प्रदान किया गया है और प्रत्युत्तर ने भारत ने नेपाल सेना प्रमुख को उसी सम्मान से अलंकृत किया है। नेक्स्ट अगला पॉइंट है कि भारत नेपाल बटालियन स्तरीय संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण। आपके दोस्तों एग्जाम में संयुक्त अभ्यास दोस्तों आते हैं, युद्धाभ्यास पूछे जाते हैं कि सूर्य किरण किन दो देशों के बीच के संबंध को दर्शाता है, तो वो भारत और नेपाल है, याद रखना। सूर्य किरण बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपका एग्जाम में आ चुका है और आगे भी आपसे पूछा जा सकता है।
भारतीय सेना की गोरखा रेजिमेंट का एक गठन किया गया था जो आंशिक रूप से नेपाल पहाड़ी जिलों में भर्ती करने के लिए किया जाता है। और वर्तमान में नेपाल के लगभग बत्तीस हज़ार गोरखा सैनिक जो है वो भारतीय सेना में सेवारत हैं। याद रखना दोस्तों, आप जानते हैं कि जो आर्मी की गोरखा रेजिमेंट है इसमें दोस्तों आपके बत्तीस हज़ार प्लस, अब तो खैर ज़्यादा होंगे, गोरखा सैनिक दोस्तों हैं भारतीय सेना में शामिल हैं। और ये गोरखा जो सैनिक है ये कहाँ के रहने वाले हैं? ये सभी आपके नेपाल के हैं। इसलिए दोस्तों इनकी एक रेजिमेंट भी अलग से बनाई गई है जिसका नाम है गोरखा रेजिमेंट। ये सभी आपके नेपाली होते हैं और ये अपने भारत में यहाँ पर दोस्तों सैन्य भारतीय सेना में दोस्तों कार्यरत हैं, सेवारत हैं। नेक्स्ट दोस्तों, दोनों देशों के सीमावर्ती क्षेत्रों में बिजली की जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत और नेपाल वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में पावर एक्सचेंज समझौते पर भी अपनाया था। दोनों देशों के बीच जल संसाधन, बाढ़ प्रबंधन और जल विद्युत सहयोग से संबंधित मुद्दों पर चर्चा करने के लिए 2008 में स्थापित एक त्रिस्तरीय द्विपक्षीय तंत्र अच्छी तरह से कार्य कर रहा है। इसके लिए कोसी संधि और महाकाली संधि भी संपन्न की गई थी। और भारत नेपाल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स के तहत रक्सौल और काठमांडू रेलवे प्रोजेक्ट तथा बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल मंच जैसी परियोजनाएं संचालित की गई। नेक्स्ट आता है, और ये आपका जो बी पी I N है ये दोस्तों आपका बी से बांग्लादेश, भूटान और इंडिया और आपका नेपाल, ये दोस्तों आपके सभी परियोजनाएँ दोस्तों संचालित की गई। और वर्षों से नेपाल में मानव संसाधन के विकास में भारत का योगदान द्विपक्षीय सहयोग के प्रमुख पहलुओं में से एक रहा है। और भारत सरकार शिक्षा के लिए विभिन्न कोर्सों में नेपाली नागरिकों को सालाना लगभग तीन हज़ार छात्रवृत्ति सीटें भी आवंटित करती है। वर्ष 2007 में काठमांडू में भारतीय संस्कृति के लिए स्वामी विवेकानंद सेंटर स्थापित किया गया। काठमांडू आपका नेपाल में पड़ता है। उन्नीस सौ इक्यानवे इक्यावन में काठमांडू में स्थापित नेपाल भारत पुस्तकालय नेपाल में पहला विदेशी पुस्तकालय भी है। अप्रैल 2018 में नेपाल के प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों ने संयुक्त रूप से भारत सरकार की सहायता से निर्मित बीरगंज, जो कि आपका नेपाल में पड़ता है, वहां पर एकीकृत चेक पोस्ट पर उद्घाटन किया। 31 अगस्त 2018 को दोनों प्रधानमंत्रियों ने संयुक्त रूप से काठमांडू और नेपाल भारत मैत्री पशुपति धर्मशाला का भी उद्घाटन किया गया। और 21 जनवरी 2020 को भारत और नेपाल के प्रधानमंत्रियों ने भारत की सरकार की सहायता से निर्मित विराटनगर नेपाल में एकीकृत चेक पोस्ट का भी उद्घाटन किया। और वर्ष 2020 में नेपाल द्वारा जारी नवीन मानचित्र में उत्तराखंड के कालापानी, लिपियाधुरा और लिपुलेख दर्रा को नेपाल ने भारत संप्रभु क्षेत्र का हिस्सा बताया, जिस कारण दोनों देशों के बीच तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। और भारतीय विदेश मंत्रालय ने इसे कृत्रिम और भारत के लिए अस्वीकार्य बताया। तो ये था भारत और नेपाल के बीच का संबंध। अगला पॉइंट आता है दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच संबंध।
भारत और बांग्लादेश के बीच जो संबंध सभ्यतागत और सांस्कृतिक, सामाजिक एवं आर्थिक संपर्कों पर आधारित है। दोनों देशों के बीच दोस्तों काफ़ी समानताएं हैं, वो इनको आपस में जोड़ती हैं, जैसे कि साझी ऐतिहासिक एवं सामान्य विरासत, भाषाई और सांस्कृतिक रिश्ते, संगीत रिश्ते, साहित्य एवं कला के लिए लगाव। ये दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच एक सभ्यागत संबंध जुड़ा हुआ है। और 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी के बाद, देखिए बांग्लादेश कब आज़ाद हुआ ये आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना 1971 में पूछा जा सकता है, क्योंकि भारत का पड़ोसी देश है तो ज़रूरी नहीं कि आपसे भारत से ही संबंधित क्वेश्चन पूछा जाए। नेक्स्ट है दोस्तों, 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी के बाद इसे मान्यता प्रदान करने के लिए भारत पहला देश था जो शीघ्र ही भारत ने बांग्लादेश के साथ अपने राजनयिक संबंध भी स्थापित किए। नेक्स्ट, दोनों देशों के बीच चालीस छियानवे, यहाँ कह सकते हैं चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की सीमा साझा की जाती है और बांग्लादेश की सीमा भारत के असम, त्रिपुरा, मिजोरम और पश्चिम बंगाल से लगती है। यह आप तो शुरू से ही दोस्तों पढ़ते आए हैं क्लास में। पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी ने मार्च 2013 में बांग्लादेश का दौरा किया था और राष्ट्रपति का पदभार ग्रहण करने के बाद उनकी पहली विदेश यात्रा बांग्लादेश थी। बांग्लादेश के राष्ट्रपति थे श्री मोहम्मद अब्दुल हामिद ने दिसंबर 2014 को भारत का दौरा किया, जो 42 साल के बाद बांग्लादेश के किसी राष्ट्राध्यक्ष की पहली यात्रा थी। वर्ष 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश दौरे के दौरान 22 द्विपक्षीय दस्तावेजों पर निर्णय लिए, जिसमें भारत बांग्लादेश भूमि सीमा करार की पुष्टि के लिए लिस्ट का आदान प्रदान शामिल था। और भारत और बांग्लादेश के बीच 50 से अधिक द्विपक्षीय संस्थानिक तंत्र हैं और दोनों देशों के बीच विदेश मंत्रियों ने नेतृत्व में एक संयुक्त परामर्श आयोग दोनों देशों के बीच शुरू की गई पहलों के कार्यान्वयन का समन्वय और निगरानी करता है। भारत और बांग्लादेश द्वारा 2011 में हस्ताक्षरित हुआ था समन्वित सीमा प्रबंधन योजना का उद्देश्य सीमा पारी गैरकानूनी गतिविधियों एवं अपराधों पर आर्थिक कारगर नियंत्रण पाना। भारतीय नौसेना और बांग्लादेश नौसेना के द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास के बोगो सागर का दूसरा संस्करण 3 अक्टूबर 2020 को बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया गया था। भारत और बांग्लादेश के चौवन नदियों समान रूप से बहती हैं। इन साझी नदियों में अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए जून उन्नीस सौ बहत्तर में एक द्विपक्षीय संयुक्त नदी आयोग काम कर रहा है। गंगा नदी के पानी के बंटवारे के लिए उन्नीस सौ छियानवे में हस्ताक्षरित गंगा जल संधि और आज भी संतोषप्रद ढंग से काम कर रही है और 2019 में फैनी नदी के जल बंटवारे के संबंध में भी दोनों देशों ने समझौते पर ज्ञापन रूप पर हस्ताक्षर किए। बांग्लादेश दक्षिण एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है और भारत बांग्लादेश का दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। ऊर्जा क्षेत्र की यदि हम बात करते हैं तो भारत बांग्लादेश संबंधों का पहचान बन गया है, जो बांग्लादेश वर्तमान में भारत के 1160 मेगावाट बिजली आयात कर रहा है।
दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों ने संयुक्त रूप से 17 दिसंबर 2020 को चिल्हारी, जो कि एक बांग्लादेश का शहर है, और हल्दीबाड़ी भारत के बीच नए रेल, रेलवे लिंक का उद्घाटन किया। 9 मार्च 2021 को फैनी नदी के बने पुल मैत्री सेतु का दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों ने वर्चुअल प्लेटफॉर्म से उद्घाटन किया। अन्य connectivity projects Akhaura, Agartala, Tripura rail link rail link और अंतर्देशीय जलमार्ग पारगमन और व्यापार प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए। और पूर्वोत्तर राज्यों में माल परिवहन के लिए चटगांव और मोंगला बंदरगाह, भूटान, बांग्लादेश, भारत, नेपाल मोटर वाहन एग्रीमेंट जिसको बोलते हैं B B I N M B A दो हज़ार पंद्रह, कोलकाता ढाका का बीच मैत्री एक्सप्रेस यात्री ट्रेन की सुविधा चल रही है और बांग्लादेश एक महत्वपूर्ण I T E C साझेदार देश भी है। इसके अलावा भारत में बांग्लादेश के प्रशासन के कार्मिकों, पुलिस, सीमा सुरक्षा बलों तथा सेना के लिए विशेष पाठ्यक्रम चलाई जाते हैं। अगला पॉइंट अगला पॉइंट है दोस्तों, विभिन्न सांस्कृतिक गतिविधियों के संचालन के लिए ढाका में इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र 2010 में संचालित की स्थापना की गई। और भारतीय उच्च योग पिछले सैंतालीस वर्षों से बंगाली साहित्यिक मासिक पत्रिका भारत विचित्र के प्रिंट एवं इलेक्ट्रॉनिक संस्करण का प्रकाशन कर रहा है। दोनों देशों के बीच एक दूसरे को सार्क और बिम्स्टेक और हिंद महासागर रिम एसोसिएशन जैसे मंचों पर सहयोग प्रदान करते हैं। अगला हमारा देश है भारत और अफगानिस्तान के बीच संबंध। भारत और अफगानिस्तान के बीच जो संबंध है वो सबसे मजबूत है, जो ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संपर्कों पर आधारित है। भारत और अफगान संबंध वर्ष 2011 में दोनों देशों के बीच हस्ताक्षरित सामाजिक साझेदारी करार से सुदृढ़ हुए हैं। वर्ष 2015 में अफगानिस्तान एक साथ राजनीतिक सुरक्षा और आर्थिक संक्रमण के लिए खुद को तैयार कर रहा था और भारत ने अफगानिस्तान की सुरक्षा और विकास के लिए एक दीर्घावधिक प्रतिबद्धता करके अपने भविष्य के बारे में उसके भय को दूर किया था। दोनों देशों के बीच में सामरिक साझेदारी और करार में अन्य बातों के साथ साथ अफगानिस्तान की अवसंरचना एवं संस्थाओं शिक्षा के पुनर्निर्माण में मदद, विभिन्न क्षेत्रों में अफगानिस्तान की अपनी क्षमता से फिर से निर्मित करने में सहायता और अफगानिस्तान के प्रति के प्राकृतिक संसाधनों में निवेश को प्रोत्साहित करना और अफगानिस्तान के निर्यात के समर्थन के लिए भारतीय बाजार में ड्यूटी फ्री एक्सेस प्रदान करने और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय द्वारा अफगानिस्तान को स्थायी एवं दीर्घावधिक प्रतिबद्धता की आवश्यकता की वकालत करने का प्रावधान किया गया है। अफगानिस्तान के दोस्तों पूर्व राष्ट्रपति थे श्री हामिद करजई। उन्होंने दोस्तों मई 2014 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए भारत का दौरा किया था। इसी के क्रम में वर्ष 2015 में अफगान राष्ट्रपति डॉक्टर अशरफ गनी ने भारत का आधिकारिक दौरा किया और अपनी इस यात्रा के दौरान उन्होंने भारत के राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और विदेश मंत्री श्रीमती सुषमा स्वराज से भी मुलाकात की थी। अफगान राष्ट्र प्रमुख की इस यात्रा के परिणाम स्वरूप भारत ने अफगानिस्तान को तीन चीतल हेलीकॉप्टर उपहार में दिए थे। किसने? अफगानिस्तान ने भारत को भारत ने सॉरी भारत ने अफगानिस्तान को तीन चीतल हेलीकॉप्टर उपहार में दिए थे। किसने दिए थे? भारत ने दिए थे अफगानिस्तान को। और साथ ही मैसर्स हथियार स्कूल और काबुल और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य संस्थान के वार्षिक अनुरक्षण के लिए सहायता और कोजिनिटल हार्ट डिजीज से पीड़ित अफगानी बच्चों के उपचार के लिए आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर का वित्त पोषण आदि के लिए भारत ने अपनी तत्परता पर संकेत किया था। 25 दिसंबर 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक उच्च स्तरीय शिष्टमंडल के साथ अफगानिस्तान का दौरा किया और अपनी यात्रा के दौरान उन्होंने नवनिर्मित अफगान संसद का उद्घाटन किया और अफगान वायुसेना की चार M I twenty five attack helicopter भी उपहार में दिए। प्रधानमंत्री ने जून 2016 को पश्चिमी अफगानिस्तान में हेरात का दौरा किया और जहां उन्होंने अफगान राष्ट्रपति अशरफ गनी के साथ संयुक्त रूप से अफगान भारत मैत्री बांध, पूर्व नाम था इसका सलमा बांध, का उद्घाटन किया। नेक्स्ट, अगला पॉइंट है, इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री को अफगानिस्तान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान अमीर अमानुल्लाह खान अवार्ड से भी सम्मानित किया गया और अफगान राष्ट्रपति अशरफ गनी ने प्रधानमंत्री मोदी को इस अवार्ड से नवाजा। भौगोलिक निकटता और ऐतिहासिक संबंध को देखते हुए भारत अफगानिस्तान के लिए एक प्राकृतिक व्यापारिक भागीदार कर रहा है और 2019 से 20 के लिए भारत और अफगानिस्तान के बीच कुल द्विपक्षीय व्यापार 105 बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा है। भारत में व्यापार का विस्तार करने के लिए भारत सरकार के सहयोग से अफगान सरकार ने 19 जून 2017 को एक समर्पित एयर फ्रेट कॉरिडोर लॉन्च किया। द्विपक्षीय व्यापार की मजबूती की दृष्टि दृष्टि से एक महत्वपूर्ण पक्ष दिसंबर 2017 में चाबहार बंदरगाह का संचालन किया था। भारत द्वारा जोरांग डोलाराम सड़क के निर्माण में उद्देश्य से एक अफगानिस्तान में समुद्री बंदरगाह को एक और आउटलाइन प्रदान करने के अलावा द्विपक्षीय आर्थिक संबंधों से तेजी लाना है। मानव संसाधन विकास और क्षमता निर्माण में पहला अफगानिस्तान भारत की सहायता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। भारत अफगानिस्तान को सालाना एक हज़ार से अधिक भारतीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग I T E C stock slot प्रदान करता है। भारत की सहायता भारत को सहायता से स्थापित अफगानिस्तान राष्ट्रीय कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कृषि विज्ञान में क्षमता निर्माण में योगदान दे रहा है। कोविड नाइन्टीन की वैश्विक वैश्विक महामारी और खाद्य सुरक्षा के संबंधित मुद्दों से निपटने में भी भारत ने अफगानिस्तान की सहायता की थी। वर्तमान में संयुक्त राज्य अमेरिका की सेना की अफगानिस्तान से वापसी के परिणाम स्वरूप तालिबान ने अफगानिस्तान में तख्ता पलट करते हुए मौजूदा सत्ता पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया और भारतीय नागरिकों को अफगानिस्तान में सुरक्षा, सुरक्षित वापस लाने के लिए भारत सरकार द्वारा ऑपरेशन देवी शक्ति संचालित किया गया था। भारतीय विदेश मंत्रालय तालिबानी संगठन में अपने संबंधों को लेकर वार्ता स्थापित करने हेतु वो प्रयासरत रहा है। क्लियर?
उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक की बात समझ में आ चुकी होगी। अगला पॉइंट है हमारा भारत और भूटान के बीच संबंध। इस पॉइंट को दोस्तों हम आप लोगों से नेक्स्ट डे नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। इस पॉइंट को भारत और भूटान के संबंध, हमारे दोस्तों कैसा संबंध रहा है भारत और भूटान के बीच महत्वपूर्ण संबंध के बारे में हम आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आज की जो क्लास है हम यहीं तक रखेंगे, लगभग आधे घंटे की क्लास थी जिसमें दोस्तों हमने इस चैप्टर को लगभग दोस्तों 50% भाग हमने दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। इसका दोस्तों जो आधा पार्ट है पार्ट टू, इसमें हम दोस्तों आपकी बची हुई थ्योरी को और प्रीवियस ईयर आपके एग्जाम में पूछे गए UP Police constables के ऑब्जेक्टिव टाइप्स के क्वेश्चंस को हम आप लोगों से कल की क्लास में डिस्कस कर रहे होंगे। तो चलिएगा दोस्तों, आज की आप लोगों को क्लास कैसी लगी है, क्लास इंटरेस्टेड है या नहीं, बातें समझ में आ रही हैं या है नहीं, तो आप लोग एक बार हमें कमेंट में ज़रूर बता दें, जिससे मैं आपको दोस्तों और भी दोस्तों अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास कर सकूं। तो चलिएगा दोस्तों, क्लास कैसी लगी तो एक बार कमेंट में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करना। जो बच्चे क्लास में नहीं आ पाए, किसी भी कारणवश क्लास को नहीं देख पाए तो कोई दिक्कत नहीं, आप दोस्तों इस क्लास को बाद में ज़रूर देख लेना, क्योंकि एग्ज़ाम आपका जो री एग्ज़ाम होने वाला है वो बहुत ही जल्द हो जाएगा, आप समझ नहीं पाओगे। आप फिर ना मत फिर ये मत कहना आप कि हमें समय नहीं दिया गया है। समय तो आप लोगों को सच बताऊं तो बहुत अब मिल गया है। आप एवरेज यदि देखें तो आपको टोटल छः महीने का समय मिल चुका है। जो आपने यूपी कांस्टेबल का एग्ज़ाम दिया था, एक तरीके से ये मान लो कि वो मेरा ट्रायल था, ठीक है। अब जो पेपर होगा ना बहुत ही अच्छे ढंग से होगा, तो इसीलिए आप अपनी मेहनत को करते रहिए। अब आपका ये कोई बहाना नहीं चलेगा कि मुझे समय नहीं मिला है, मैं पढ़ नहीं पाया हूँ, ये नहीं कर पाया, वो नहीं कर पाया। अब आपके पास दोस्तों समय के लिए आप लोग कह नहीं सकते हो, समय आप लोगों के पास पर्याप्त है। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है। जिन लोगों का पेपर लगता था कि मेरा नहीं हो पाया है, लेकिन अब उनका हो सकता है, क्योंकि आप अपनी तैयारी को जितना हो सके उतना बेहतर कर लीजिए। देखिए पेपर तो आपका होगा ही होगा, चाहे जब हो, तो एक सीट तो आप पक्की कर लो ना अपनी, ठीक है। तो आप अपनी मेहनत को करते रहिएगा। और रही बात इस बुक को कंप्लीट कराने की, तो आप टेंशन बिल्कुल भी ना लें। सातवां चैप्टर चल रहा है, कल ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, बचे आपके तीन चैप्टर, ठीक है, आठवां, नौवां, दसवां, ये तीन चैप्टर आपके बहुत जल्द कंप्लीट हो जाएंगे और ये बुक आपकी पूरी की पूरी कंप्लीट करवा दी जाएगी। और आप लोग इनकी पिछली क्लासों का रिवीजन जरूर करते रहिएगा। यदि आप फास्ट रिवीजन करना चाहते हैं कि हम इस बुक को जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी पढ़ लूँ, तो आप इनकी जो पिछली क्लासें हैं हमारी उनको एक बार ज़रूर देख लेना, ठीक है। और जो बच्चे स्पेशल यूपी कांस्टेबल की तैयारी करना चाहते हैं तो इसी बुक को प्रेफर करें, इसमें वही क्वेश्चन हैं जो आपकी UP Police के लायक हैं और UP Police में आपके आगे जो पूछे गए हैं। और यदि आप एसएससी की भी तैयारी कर रहे हैं, एसएससी जीडी भी करना चाहते हैं, दिल्ली पुलिस भी करना चाहते हैं, या कह सकते हैं सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो आपको येलो बुक प्रेफर करूंगा। आल बुक, वो पूरी बुक दोस्तों आपके लिए रामबाण है। हमने येलो बुक की पूरी बुक कंप्लीट करवा दी है विद साइंस के, तो वो भी आपको प्लेलिस्ट में सारी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। लगभग 86 वीडियो हैं, आधे आधे घंटे की वीडियो हैं, कोई ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं, उनको भी देख लेना एक बार, बहुत अच्छा तरीके से आपका जीएस का रिवीजन हो जाएगा। जो बच्चे static gk की स्पेशल क्लास देखना चाहते हो तो आरडब्ल्यू की static gk की भी मैं कंप्लीट सॉल्यूशन करवा चुका हूँ। चैप्टर वाइज क्लासें आपकी प्लेलिस्ट में पड़ी हुई हैं पार्ट वन पार्ट टू के साथ में, तो आप उनको भी एक बार देख लीजिएगा, बहुत ही शानदार तरीके से आपका रिवीजन हो जाएगा। और जो बच्चे हमारे टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं, टेलीग्राम ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं, तो उनको आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए दे दिया जाएगा, जिसमें लोग दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप में लगभग दोस्तों एक हज़ार प्लस दोस्तों उसमें दोस्तों बच्चे हमारे जुड़े हुए हैं और दोस्तों वो हमारे फ्री पीडीएफ का दोस्तों फ़ायदा उठा रहे हैं। तो आप भी दोस्तों यदि फ्री पीडीएफ चाहते हैं जो मैं अवेलेबल करवा सकता हूं आप लोगों के लिए, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाइए, जिसमें हम आपको फ्री पीडीएफ प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिएगा दोस्तों, आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद और प्लीज़ दोस्तों हमारा सपोर्ट करिएगा। हमारी जो Teaching with Anand Chauhan family है लगभग दोस्तों साढ़े पाँच हज़ार दोस्तों परिवार का एक सदस्य बन चुका है। हम आप लोगों से दोस्तों निवेदन करते हैं कि इस फैमिली को दोस्तों और भी आगे तक लेकर जाएं। हमारा जो आप लोगों का एक लक्ष्य है इस फैमिली को दोस्तों छः हज़ार तक ले जाने का, तो उम्मीद है दोस्तों आप लोग जरूर सपोर्ट करेंगे और इस परिवार को आगे तक ले जाएंगे, क्योंकि आपके बिना ये दोस्तों परिवार अधूरा है, आपके बिना हम अधूरे हैं, आप हैं तो हम हैं। तो चलिएगा दोस्तों, आप सभी लोगों से मैं विदा लेता हूँ, मिलूंगा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।